Five, four, three, two, one. भारतीय दंड संहिता की धारा 300 उन मामलों से आशयित है जिन मामलों में आपराधिक मानववध हत्या है। कोई भी आपराधिक मामला जब तक हत्या की कोटि में नहीं कहा जा सकता है जब तक वह मामला धारा दो सौ निन्यानवे में परिभाषित आपराधिक मानववध की कोटि में न आता हो। किसी भी हत्या के मामले में यह अनिवार्यता महत्वपूर्ण होगी कि ऐसी हत्या पूर्वतः धारा दो सौ निन्यानवे में परिभाषित आपराधिक मानववध की कोटि में आती हो, किंतु धारा दो सौ निन्यानवे में परिभाषित आपराधिक मानववध के लिए यह अनिवार्यता नगण्य होगी कि वह हत्या की संरचना करे। भारतीय दंड संहिता की धारा 300 के अनुसार निम्न दशाओं में आपराधिक मानववध हत्या का अपराध नहीं होता, जबकि अपराध गंभीर और अचानक प्रकोप से आत्मनियंत्रण की शक्ति को खोकर प्रकोप दिलाने वाले व्यक्ति की मृत्यु कर देता है या गलती या दुर्घटना के परिणाम स्वरूप किसी अन्य व्यक्ति की मृत्यु कर देता है तो उस अपराधी द्वारा किया गया आपराधिक मानववध हत्या का अपराध नहीं होता है। लेकिन उक्त दशा निम्नलिखित उपबंधों के अधीन रहेगी। यह है कि वह प्रकोपन किसी व्यक्ति की मृत्यु करने या उससे अपहानि पहुंचाने के लिए प्रतिहेतु स्वरूप अपराधी के द्वारा न तो चाहा गया हो और न ही स्वेच्छया से प्रकोपित किया गया हो। यह कि वह प्रकोपन किसी ऐसे कार्य के परिणाम स्वरूप न किया गया हो जो कार्यविधि के पालन में किया गया हो या किसी लोक सेवक द्वारा उसकी शक्तियों के विधिपूर्ण प्रयोग में किया गया हो। यह कि वह प्रकोपन किसी ऐसे कार्य के परिणाम स्वरूप न किया गया हो जो कार्य व्यक्तिगत प्रतिरक्षा के अधिकार के विधिपूर्ण प्रयोग में किया गया हो। अपराध को हत्या के अपराध से बचाने के लिए यह देखना कि प्रकोपन गंभीर और अचानक था या नहीं एक तथ्य संबंधी प्रश्न है। जबकि अपराधी शरीर या संपत्ति की व्यक्तिगत प्रतिरक्षा के अधिकार को सद्भावपूर्वक प्रयोग में लाते हुए विधि द्वारा अपने को प्रदत्त शक्ति से आगे निकल जाता है और बिना किसी पूर्व सोच विचार के और ऐसी प्रतिरक्षा के उद्देश्य से जितनी अपहानि पहुंचाना आवश्यक हो उससे अधिक अपहानि पहुंचाने के किसी आशय के बिना उस व्यक्ति की मृत्यु कर दे जिसके विरुद्ध आपराधिक मानववध हत्या नहीं होता है।
जबकि अपराधी लोक सेवक होते हुए या लोक न्याय की अग्रसरता में कार्यरत किसी लोक सेवक की मदद करते हुए विधि द्वारा अपने को प्रदत्त शक्ति से आगे निकल जाता है और किसी ऐसे कार्य के द्वारा जिसे वह विधिपूर्ण और ऐसे लोक सेवक के रूप में अपने कर्तव्य के सही पालन के लिए जरूरी होने का सद्भावपूर्वक विश्वास करता है, किसी अन्य व्यक्ति की बिना दुश्मनी के मृत्यु कारित कर दे, जब उस अपराध द्वारा किया गया आपराधिक मानववध हत्या का अपराध नहीं होता है। जहाँ की मानववध अचानक झगड़े के आदेश को तीव्रता में अचानक लड़ाई में बिना किसी पूर्व विचार के और अपराधी द्वारा अनुचित लाभ उठाए बिना या निर्दयतापूर्वक या असाधारण रीति से कार्य किए बिना किया जाए, वहाँ ऐसा आपराधिक मानव वध हत्या का अपराध नहीं होता है। इसके संबंध में यह महत्वहीन है कि प्रकोपन देने वाला कौन पक्ष है एवं पहले पहल आक्रमण करने वाला कौन पक्ष है। जहाँ की किसी ऐसे व्यक्ति की मृत्यु कारित की जाए जो 18 वर्ष या अधिक आयु का है एवं जिसने अपनी सहमति मृत्यु सहन करने या उसका खतरा उठाने के लिए दी है, वहाँ ऐसा आपराधिक मानववध हत्या का अपराध नहीं होता। भारतीय दंड संहिता की धारा 300 के अपवाद एक का अंश उपर्युक्त कथन है। इस अपवाद में है कि मानववध हत्या नहीं है यदि अपराधी जबकि अब गंभीर और आकस्मिक उत्तेजना द्वारा आत्मनियंत्रण खोकर उस व्यक्ति की मृत्यु कर दे जिसने कि वह उत्तेजना दी है या भूल या दुर्घटना से किसी अन्य व्यक्ति की मृत्यु कर दे। यदि अपवाद निम्नलिखित नियमों के अंतर्गत है, यह कि वह उत्तेजना किसी व्यक्ति की मृत्यु करने या हानि करने के लिए स्वयं अपराधी द्वारा चाही गई या स्वेच्छापूर्वक उत्तेजना न की गई हो। यह कि उत्तेजना किसी ऐसी बात द्वारा न दी गई हो जो कि विधि के पालन में या किसी लोक सेवक द्वारा ऐसे लोक सेवक की शक्तियों के विधिपूर्ण प्रयोग में की गई है। यह कि वह उत्तेजना किसी ऐसी बात द्वारा न दी गई हो जो व्यक्तिगत रक्षा के अधिकार के विधिपूर्ण प्रयोग में की गई है।
इस प्रकार सदोष मानववध हत्या नहीं है और केवल सदोष मानववध है यदि मानववध उस समय किया गया है जबकि उसने गंभीर तथा आकस्मिक उत्तेजना के कारण आत्मनियंत्रण खो दिया है। दूसरे अर्थ में यह उत्तेजना स्वेच्छा से न उत्पन्न की गई हो, वह उत्तेजना किसी बात द्वारा न दी गई हो जो व्यक्तिगत प्रतिरक्षा के अधिकार के विधिपूर्ण प्रयोग के लिए हो और न लोक सेवक के विधिपूर्ण कर्तव्य के पालन में हो। यह आवश्यक नहीं है कि क्रोध या भावना के परिणाम स्वरूप ही आत्मनियंत्रण खोया हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram channel का लिंक है, जहां पे आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा और यह पैसेज सिर्फ shorthand dictation के लिए है।